स्वागत है आप सभी का फाइव मिनट कंसेप्ट के इस नए सीरीज़ में। ये है वीडियो नंबर नाइन। इस वीडियो में बात करने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और एक रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर। आज हम बात करने वाले हैं bullet train के बारे में। ये bullet train क्या होता है, किस तरीके से काम करता है, ये कैसे हमारे नॉर्मल ट्रेन से डिफरेंट है, क्या क्या इसमें नई टेक्नोलॉजी हमने यूज़ कर रखी है, सारी जो बातें इस वीडियो में हम करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि ये bullet train जो है कब तक आपको भारत में देखने मिल सकता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलेगा। जब भी हम bullet train के बारे में बात करते हैं तो जो सबसे पहला चीज़ हमारे दिमाग में आता है वो है इसकी स्पीड, यानी कि रफ्तार। इसका जो शुरुआत है वो जापान से हुआ था। जो सबसे पहला bullet train था वो 1964 को चला था और इसकी जो टॉप स्पीड थी वो 209 किलोमीटर पर आवर था। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि ये एक घंटे में 209 किलोमीटर चल सकता है। अब ये कितना ज़्यादा होता है इसका अगर मैं आपको अंदाज़ा दिलाऊं तो आप इसे भारत के सबसे तेज़ चलने वाली ट्रेन से कंपेयर कर सकते हैं। तो आपने गतिमान एक्सप्रेस का नाम सुना होगा, जो कि ऑन ट्रैक सबसे फास्ट चलने वाली ट्रेन है फ़िलहाल भारत की। इसका जो टॉप स्पीड है वो 160 किलोमीटर है, इसे डब्ल्यू पी फाइव खींचता है। खैर ये तो दुनिया की सबसे पहली bullet train थी। अगर मैं अभी के bullet train के बारे में बताऊँ या जो हम भारत में जो बुलेट प्रोजेक्ट के ऊपर काम चल रहा है उसमें कौन से bullet train हम यूज़ में लेने वाले हैं, तो जापान का ही टेक्नोलॉजी हम लोग यूज़ में लेने वाले हैं, शिंकानसेन का e5 series. इसका जो टॉप स्पीड है वो 320 किलोमीटर पर आवर, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है। आप ऐसा समझ लीजिए अभी जो आप जर्नी 50 मिनट में कवर करते हैं तो ऑन एन एवरेज उसको कवर करने में आपको सिर्फ 15 मिनट लगेगा। तो इसको आने के बाद हमारे इकोनॉमिक में काफ़ी ज़्यादा हमें बूस्ट मिलने वाला है। तो ये तो बात थी स्पीड की। अगर हम इंजन की बात करें तो bullet train में जो हमारा इंजन होता है वो डिस्ट्रीब्यूटेड इंजन होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड इंजन होने का मतलब क्या है? डिस्ट्रीब्यूटेड इंजन होने का मतलब ये होता है कि छोटा-छोटा इंजन होता है, आपके पूरे ट्रेन में फैला हुआ होता है, बहुत सारे इंजन होता है छोटा-छोटा। नॉर्मल ट्रेन में क्या होता है, नॉर्मल ट्रेन में एक बड़ा सा इंजन जो है हमारे ट्रेन के आगे लगा हुआ रहता है और उसी के अंदर जितने तामझाम है सब उसी के अंदर होते हैं, यानी कि आपके main transformer, auxiliary transformer, rectifier circuit, inverter circuit और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपका मोटर। मोटर भी जो है आपके ट्रेन के आगे वाला जो इंजन होता है वहीं पे होता है और पीछे जितने भी कोचेज है, जितने भी आपके जो है बोगी है उसके अंदर मोटर नहीं होता। ये कन्फ्यूजन होता है, लोगों को लगता है कि मोटर होता है जो उसके पहिया को घुमाते, कोचेस के पहिया को नहीं, हमारा लोकोमोटिव ही जो होता है पूरे ट्रेन को खींचता है। तो ये हमारा लोकोमोटिव वाली ट्रेन में ऐसा होता है। पर bullet train में क्या है कि ऐसे छोटे-छोटे ट्रेन यानी कि जो मोटर है पूरे आपके ट्रेन में देखने आपको मिल जाएगा। इससे होता क्या है कि इसका जो एक्सेलरेशन है काफ़ी बढ़िया हो जाता है। एक्सेलरेशन बढ़िया होने से क्या होता है, यानी कि आप इसकी स्पीड को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल कर पाते हैं। ये अपने ज़ीरो से मैक्सिमम स्पीड में बहुत ही जल्दी पहुंच जाता है। एक्सेलरेशन अच्छा होने का मतलब तो यही होता है कि वेलोसिटी को कितना जल्दी ये है चेंज कर सकता है। तो इसकी मोटर के बारे में आपको थोड़ा और जानकारी देते हैं। देखिए, इसके पहले मैंने आपको कई सारी डिफरेंट डिफरेंट ट्रेन के बारे में आपको बताया था। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ट्रेन जो हम मैन्युफैक्चर करते थे तो वहाँ पे हम डीसी ट्रैक्शन मोटर यूज़ में लेते थे। फिर समय के साथ क्या हुआ कि टेक्नोलॉजी में इंप्रूवमेंट हुआ, बहुत सारे नए नए जो है ड्राइव्स आने लगे मार्केट में। फिर उसके बाद हमने जो है एसी ट्रैक्शन मोटर यूज़ में लेना स्टार्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ पे कन्फ्यूजन आता है, भैया पहले हमने जो है एसी ट्रैक्शन मोटर क्यों यूज़ में क्यों नहीं लिया जब ये बेहतर था। देखिए प्रॉब्लम क्या था, प्रॉब्लम ये था कि जो हमारा मोर प्रिसाइजली बताए three phase squirrel cage induction motor, इसकी स्पीड को कंट्रोल करना ना बड़ा ही पेचीदा वाला काम था, इसकी स्पीड को कंट्रोल हम नहीं कर पा रहे थे। फिर जब ये ड्राइव आया ना वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव, तो ये जो एक प्रॉब्लम था स्पीड को कंट्रोल करना, और साथ ही साथ जो है इसकी स्टार्टिंग टॉर्क को भी हम कंट्रोल कर पा रहे थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी ट्रैक्शन मोटर के लिए कि उसका जो स्टार्टिंग टॉर्क हो वो बेहतर हो। फिर क्या था, ये दो ही प्रॉब्लम था, इस दोनों प्रॉब्लम को हमने सॉल्व कर लिया। फिर इसको जो है हमने यूज़ में लेना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि और जितने भी फैक्टर्स है, जितने भी पैरामीटर्स है, उन सब में जो है ये हमारा three phase squirrel cage induction motor वो बेहतर था। उसी प्रकार से जो bullet train है उसमें भी हम स्टार्टिंग स्टार्टिंग में डीसी ट्रैक्शन मोटर यूज़ में लेते थे। आप देखेंगे जो दुनिया का सबसे पहला bullet train है सिंकानसेन, उसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा वहाँ भी जो है डीसी ट्रैक्शन मोटर लिखा हुआ होता है। अब अभी जो हम जो है इस सिंकानसेन का E5 series हम जो भारत में यूज़ में लेने वाले हैं, तो वहाँ पर जो है आपका एसी ट्रैक्शन मोटर यूज़ में लेने वाले हैं। तो ये छोटी सी बात थी जो मैंने आपको बता दिया। तो और क्या हमें यहाँ पे डिफरेंसेस देखने मिल जाता है, कैसे ये हमारे नॉर्मल ट्रेन से डिफरेंट है। देखिए इसको बॉडी को ध्यान से अगर आप देखिएगा तो पूरा जो इसका बॉडी है उसको एरोडायनेमिक स्ट्रक्चर दिया गया है। एरोडायनेमिक स्ट्रक्चर क्या होता है, देखिए कोई भी ट्रेन हो, चाहे वो bullet train हो या नॉर्मल ट्रेन भी होता है, जब वो चलता है तो सामने से जो है एयर उसको पुश करता है, यानी कि अपोज करता है, एक एयर रेजिस्टेंस उसको मिलता है, जिसको टेक्निकल टर्म में जो है यहाँ पे हम एयर ड्रैग कहते हैं। तो उस एयर ड्रैग को कम करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए इस जो पूरा जो हमारा bullet train है उसका जो स्ट्रक्चर है कुछ इस तरीके से बनाया जाता है ताकि जो प्रेशर हो सामने से, जो एयर का जो प्रेशर आता है जिसे एयर ड्रैग बोल रहे हो, वो कम से कम हो। तो इसी स्ट्रक्चर को जो है हम एरोडायनेमिक स्ट्रक्चर कहते हैं। नोट करने वाली बात यह है कि इसका फ्रंट वाला स्ट्रक्चर आप देखेंगे, जिसे हम कोनिकल नोज़ कहते हैं, लॉन्ग नोज़ भी इसको कहा जाता है, Hindi में बोले तो लंबी नाक। इसे 15 मीटर तक लंबा रखा जाता है। क्यों 15 मीटर ही क्यों रखा जाता है? एक तो हमारा एरोडायनेमिक स्ट्रक्चर का पार्ट है ही, प्लस साथ ही साथ एक स्पेसिफिक रीज़न है, एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है, वो इसलिए ताकि जो है टनल बूम को रिड्यूस किया जाए। टनल बूम क्या है? देखिए कोई भी ट्रेन हो, चाहे वो बुलेट हो या कोई भी ट्रेन हो, जब वो टनल से गुजरता है तो बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करता है। अब इसी नॉइज़ को जो है हम टनल बूम कहते हैं। अब इस नॉइज़ को रिड्यूस करने के लिए इसके नाक को लंबा रखा जाता है। तो सवाल यहाँ पे ये है कि हमारे नॉर्मल ट्रेन में भी तो ऐसा होता है, फिर वहाँ पे ऐसा क्यों नहीं किया जाता है? देखिए प्रॉब्लम ये है कि ये जो प्रॉब्लम है ना, ये वेलोसिटी के साथ बहुत ज़्यादा बढ़ता है और ये लीनियर रिलेशन नहीं है, मतलब थोड़ा वेलोसिटी बढ़ा, ये प्रॉब्लम जो है आपका तीन गुना बढ़ जाएगा, यानी कि ये जो आवाज़ है वो तीन गुना बढ़ जाएगा।
तो इसलिए bullet train के साथ ही नहीं, जितने भी high-speed train है, मतलब अगर बहुत ज़्यादा स्पीड में अगर ट्रेन चलता है तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होगा। और bullet train है इसलिए हमारा 250 के नीचे तो एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते हैं। एवरेज स्पीड भी अगर 250 अगर पकड़ के चलते हैं तो कितना ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट होगा आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। और ये प्रॉब्लम छोटा मोटा प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सीरियस प्रॉब्लम होता है। काफ़ी ज़्यादा जो है वहाँ पे रहने वाले लोगों या जानवर कोई भी जो है अगर घर वर्ग भी है उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम उठाना पड़ता है। भैया घर की खिड़की की कांचें टूट जाती है, इतना ज़्यादा जो है ये नॉइज़ क्रिएट करता है। तो इसके लिए जो इसका नाक को तो लंबा किया ही किया जाता है, उसके साथ साथ जो है इसका टनल को भी जो डिज़ाइन करते हैं वो स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है। उसमें हम जो है ऐसे ऐसे कंसेप्ट हम यूज़ में लेते हैं ताकि उस आवाज़ को बहुत हद तक हम रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि ये जो bullet train है इसको आप नॉर्मल ट्रैक में नहीं चला सकते हो। अभी जो आपका रेलवे ट्रैक है इस पर आप कोशिश करोगे कि ये चल जाए तो ये नहीं चलने वाला है। देखिए एक तो बात ये है कि आपका जो bullet train का जो तो पहिया है उसके बीच का जो डिस्टेंस है वो थोड़ा कम है आपके नॉर्मल ट्रेन के कंपैरिजन में, तो इसलिए जो उसमें जो हमारा ट्रैक बनने वाला है तो उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो भी कम होगा। अब इस डिस्टेंस को हम टेक्निकल टर्म में ट्रैक गॉज कहते हैं। अब देखिए बुलेट में जो है हम स्टैंडर्ड गॉज को यूज़ में लेते हैं जो कि चार फीट साढ़े आठ इंच का होता है। हमारे India में जो है ब्रॉड गेज को यूज़ में लिया जाता है जो कि पाँच फीट छः इंच का होता है। चलिए मान लीजिए हम बुलेट को जो है ब्रॉड गेज के हिसाब से बना भी देते हैं, फिर भी जो है ये हमारे ट्रैक पे काम नहीं करता। यानी कि अगर आप इसको चलाते तो ये हमारे ट्रैक के नीचे होता जाता है। इतने हाई स्पीड को जो है हमारे अभी का जो ट्रैक है वो हैंडल नहीं कर सकता है। तो अगर आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं तो जो हमारा डब्ल्यू ए पी फाइव है, अगर उसका पोटेंशियल स्पीड आप देखेंगे तो वो 225 किलोमीटर पर आवर तक चल सकता है। यानी कि अगर हम चाहें चलाना तो वो चला सकते हैं इतने हाई स्पीड में, पर हमारे पटरी पे वो रहेगा कि नहीं रहेगा उसका कोई गारंटी नहीं है। तो भैया बस हमारा काम चक्की को घुमाना ही नहीं है इतने स्पीड में, हम ये भी चाहते हैं कि वो हमारे पटरी पे रहे, हमारे मंजिल तक वो हमें पहुँचाए, ऐसा नहीं कि वो ऊपर पहुँचा दे। तो इसलिए जो है हम स्पीड को रिस्ट्रिक्ट करके रखें 160 तक, और इसलिए इस बुलेट को जो हम लेकर के आएंगे इसके लिए जो है हमको अलग से पूरा हाई स्पीड जो है रेलवे ट्रैक बनाना पड़ेगा। और इसका काम चल रहा है और बहुत तेज़ी में चल रहा है। इस पैंडमिक के दौरान भी जो है ये भी सेफ्टी मेजर्स है, सोशल डिस्टेंसिंग एंड ऑल, सबको जो है ध्यान में रखते हुए ये काम किया जा रहा है। ये पहला जो लाइन है ये Mumbai से Ahmedabad के बीच में ये लाइन को बिछाया जा रहा है, बीच में हमारा गुजरात भी पड़ेगा। 12 स्टेशन कुल बनाया जाएगा इसके बीच में। अब देखिए ये जो काम है वो दिसंबर 2023 तक ऐसा एक्सपेक्टेड है कि अगर सारा चीज़ आइडियल रहा तो ये काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको भारत में भी जो है bullet train देखने मिल सकता है। इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा भी और भी कई सारी टेक्निकल डिफरेंसेस है, पर मैंने सारी जो पॉइंट है कवर नहीं की क्योंकि ऑलरेडी जो है वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। अगर आप चाहते हैं इसका पार्ट 2 बनाओ तो मुझे जो है कमेंट सेक्शन में बताएं, और आपके पास जितने भी ऊटपटांग सवाल है सब मुझे कमेंट सेक्शन में डाल दें। वो सारे सवाल के साथ जो है और भी जितने पॉइंट्स है सबको मिला करके जो है एक नया पार्ट मैं बनाऊँगा जहाँ पर और भी जानकारी आपको दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करके बताएं। अगर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस ऑल को प्रेस कर इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.